बर स्वागत है आज खिस अनोखे गैजेट से भरी वीडियो में तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं धेर सारे गैजेट के साथ एक दुनिया का सबसे छोटा सा ड्रोन जिने आप चाहो तो Amazon या फिर online श्टोर से परचेस कर सकते हैं तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को करके सबस्क्राइब बाजू में आने वाले बेल आइकाउन को भी आल पर रखिये ताकि फ्यूचर में आने वाली वीडियो की नॉटिफिकेशन आपको मिलती रहे पिक्सल बर्ट्स गूगल की बनाई हुई खास एर बर्ट्स है जिसमें आपको काफी सारे स्मार्ट फीचर्स देखने को मिल जाते हैं जी हाँ क्यूंकि इसका डिजाइन काफी यूनीक होता है और ये आपके कानों में कमफ़टेबली काफी आसानी से फिट हो जाता है जिसे आप अपने मुबाइल से कनेक्ट कर सकते हैं जिसके बाद आप इसमें मुजिक को हाई कौलिटी के स्पिकर के साथ सुन पाएंगे और बस इतना ही नहीं इसमें आप इनकमिंग कॉल्स को रिसीव करके नॉइस कैंसलेशन फीचर के साथ कॉल्स पर क्लियरली बात कर प कैसे लगे हमें प्लीज कॉमेंट करके बताना ना भूले प्रिंग क्यों वैसे तो प्रिंटिंग मशिन काफी बड़े होते हैं मैं उन टेक्स्ट प्रिंटर्स की बात नहीं कर रहा है यानि कि मैं कपड़ों पर प्रिंट करने वाली प्रिंटर्स की बात कर रहा हूं जो अपने बैग में भी आसानी से रख सकते हैं तो आप बात कर लेते हैं इसे यूज करने की तो आपको पहले अपने Android और फिर iOS मुबाइल से इस प्रिंटर को वाइफाई के जरीए कनेक्ट कर लेना है और साथी आपको इसके ऑफिचल एप्लिकेशन को भी अपने मुबाइल में पेपर्स और यहां तक की स्किन पर भी प्रिंट कर सकते हैं और इसकी बैटरी भी आपको लगातर छे गटे तक बैटरी लाइफ प्रोवाइड करती हैं जिसे आप चार्ज खत्म होने पर फिर से रिचार्ज करके इस्तिमाल कर सकते हैं तो गयज अगर आप भी किसी भी बढ़ता चला जाता है यानि कि जितने अच्छी फीचर्स के ड्रोन को आप पर्चेस करेंगे तो उनका साइज भी उतना ही काफी बढ़ा होता है तो अगर आप एक छोटी से ड्रोन की तलाश में है तो एक बार इस खास जट अल्ट्रा ड्रोन को देख लीजिए क्यूंकि यह दुनिया का पहला सबसे चोटा सा और हलका ड्रोन है जिसे मोटा कमनी ने तयार किया है जिसे आप अपने घर में और बाहर आसानी से उड़ा सकते हैं इसे कंट्रोल करने के लिए इसके साथ आपको एक रिमोट कंट्रोल भी दिया जाता है जिसका इस्तिमाल करके आप इस ड ड्रोन में 3 स्पीड और 6 जायरोस्कोप्स इन बिल्ट होते हैं जिसे आप 100 फीट तक की रेंज में लगबग 5 मिनट तक उड़ा सकते हैं और इस ड्रोन से खेल कर होने के बाद आप इस ड्रोन को इसके कंट्रोलर में आसानी से रखकर अपने बैग में कैरी कर सकते हैं तो आप कोई छोटा सा ड्रोन कैसा लगा हमें प्लीज कॉमेंट करके बताना ना भूले